प्यारे साथियों नमस्कार दोस्तों, आज अपने यहाँ बात करेंगे आपको गृह जिला है वो कितने नंबर पे मिल सकता है और उसके अलावा किस कंडीशन पर आपको गृह जिला मिलने की संभावनाएं लगभग साथियों समाप्त हो जाती हैं अच्छे नंबर लाने के बावजूद भी। और उसके अलावा नए सेशन में ज्वाइनिंग फर्स्ट लेवल वालों को कितनी जल्दी मिल सकती है, उसके अलावा लेवल टू वालों को ज्वाइनिंग के लिए थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ सकता है, इस पर भी अपन यहाँ डिस्कस करेंगे। देखो साथियों, वर्तमान में क्या है, जो पहले थर्ड ग्रेड टीचर में जॉब कर रहे हैं तो उनका क्या है, सरकार लगभग ट्रांसफ़र करने के जो आदेश दिए हुए हैं वो हमें उम्मीद है कि जुलाई या के आसपास उनके ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। यदि ऐसा होता है और आपको ज्वाइनिंग के आदेश मान लो साथियों लेट मिलते हैं तो कहीं ना कहीं जो पुराने थर्ड ग्रेड टीचर लगे हुए हैं वो क्या है, जो आसपास के जो आपके गृह जिले या गृह तहसील में जो पोस्ट खाली हैं उनको क्या कर देंगे, वो भर देंगे। कौन? जो पहले से थर्ड ग्रेड टीचर में लगे हुए हैं। यदि मान लो भाई उनके तबादले से पहले आपको ज्वाइनिंग के आदेश दे दिए जाते हैं, जिला आवंटन हो जाता है, तो जो पोस्ट खाली है उनको कौन भरेगा? जो नए जो टीचर लगे हैं अड़तालीस हज़ार भर्ती में, तो वो उन पहले खाली पोस्ट को भर देंगे, है ना। और उसके बाद यदि मान लो उनका ट्रांसफ़र होता है तो उनका ट्रांसफ़र दूर दराज तहसीलों में ही हो पाएगा। जैसे मान लो आप अलवर के रहने वाले हैं और आपकी तहसील कौन सी है, मुंडावर है, है ना, और आपके अच्छे नंबर आ रहे हैं, यदि वहाँ पर पोस्ट खाली है आपकी ज्वाइनिंग देने से पहले तो आपको वहाँ ज्वाइनिंग मिल जाएगी। यदि मान लो भाई आपकी ज्वाइनिंग से पहले उन पुराने टीचरों का ट्रांसफ़र के आदेश दे दिए जाते हैं तो वहाँ साथियों आपकी संभावनाएं क्या हो जाएंगी, निरस्त हो जाएंगी, क्योंकि आपकी उस तहसील में जो पोस्ट खाली थी वो क्या हो जाएगी, वो लग वो भर दी जाएगी ना। तो फिर आपको उस पोस्ट के अलावा हो सकता है दूसरी तहसील में जाना पड़ सकता है ना। आपके जैसे अलवर ज़िला है तो उसकी दूसरी तहसील में जाना पड़ सकता है, है ना। हो सकता है फिर आपको दूसरे ज़िले में भी जाना पड़ सकता है। कहने का मतलब साथियों, जो पुराने टीचर लगे हुए हैं वो कहीं ना कहीं नए टीचरों के लिए गृह जिला मिलने में बहुत ही बड़ी मुसीबत पैदा कर सकते हैं यदि उनके ट्रांसफ़र के आदेश पहले दे दिए जाते हैं। लेकिन ये उम्मीद जताई जा रही है कि उनके ट्रांसफ़र हैं जुलाई के आसपास देखने को मिल सकते हैं। लेकिन देखो लेवल वन, वन वालों के लिए तो अच्छी न्यूज़ ये है कि भाई उनको तो लगभग नए सेशन में ही ज्वाइनिंग के आदेश उससे पहले ही दे दिए जाएंगे, क्योंकि आपका रिजल्ट भी जारी हो गया, स्कोर कार्ड भी जारी हो गया, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो जाएगा क्योंकि स्टूडेंट कम है। लेकिन लेवल टू में स्टूडेंटों का आंकड़ा ज़्यादा है और परिणाम भी खैर तो हो जाएगा दो या तीन दिन में जारी, लेकिन वेरिफिकेशन प्रक्रिया में समय लगेगा।
तो लेवल टू वालों को गृह जिला लेने के लिए थोड़ा सा संघर्ष करना पड़ सकता है।